Hello friends, Radhe Radhe. मेरे Naye rishton ki rasoi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, अक्सर शाम को हमें छोटी मोटी भूख लगती है और बच्चों को तो हर समय बस मैगी, पास्ता, मैक्रोनी ये सब चीज़ें खाने को चाहिए होती हैं और ये तो हम हर समय बच्चों को नहीं दे सकते हैं। तो आज मैं आप सबके साथ गेहूं के आटे से बनी हुई बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी recipe आज आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, जो बच्चों को भी और बड़ों को भी सभी को बहुत पसंद आएगी। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। ये है leftover आटा। दोपहर में फुलकों का, रोटियों का थोड़ा सा आटा बच गया था, तो ये recipe आज हम इसी leftover आटे से बनाएंगे। तो यहाँ हमने इस आटे को ले लिया है। रोटियों का तो आटा क्या होता है, थोड़ा सॉफ्ट होता है, बट इस recipe को बनाने के लिए हमें थोड़ा हार्ड आटा चाहिए। तो इसको हम थोड़ा सूखा आटा डाल के इसको हम हार्ड कर लेंगे। अगर आपके पास leftover आटा नहीं है और आप फ्रेश लगाना चाहते हैं आटा, तो आप उसको थोड़ा हार्ड गूँथिएगा। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा एक पेड़ा ले लिया है और इसको हम जितना पतला हो सकता है उतना पतला बेलेंगे, क्योंकि हमें इसको आगे फोल्ड करना है और अगर मोटा मोटा बेलेंगे तो वो फिर खाने में आटे आटे जैसा अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए यहाँ मैंने बहुत ही पतला, बहुत ही थिन इसको बेला है और थोड़ा ओवल शेप में बेला है। और आपके पास कोई भी ऐसी सिलेंड्रिकल चीज़ हो, मुझे तो यहाँ लिपस्टिक ही समझ में, कोई ऐसा लंबाई में कोई चीज़ें समझ नहीं आई, तो हम इसी पे इसको फोल्ड करते रहेंगे धीरे धीरे, पतला पतला टाइट इसको हम रोल करेंगे। और लास्ट में हम इसको एक बात का ध्यान रखेंगे कि थोड़ा सा पानी लगा के हम इसको इस तरीके से सील कर लेंगे अच्छे से, और एक दो बार इसको और रोल करेंगे तो ये बहुत अच्छे से चिपक जाता है इस पर। और अब हम जब ये अच्छे से टाइट इसमें रोल हो जाए तो अब हम इसमें साइड में से लिपस्टिक निकाल लेंगे। और इसी तरीके से हम सारे सिलेंड्रिकल इसी तरीके से रोल हम बना लेंगे आटे के। देखिए कितना परफेक्ट रोल हुआ है और ज़्यादा मोटा नहीं है। और अब हम इसको करेंगे बॉईल। यहाँ मैंने पानी पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ऑयल और सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो हमने रोल्स बनाए हैं आटे के, इनको हम इसमें डाल के अच्छे से बॉईल करेंगे, जैसे हम पास्ता को बॉईल करते हैं। ये इतनी टेस्टी लगते हैं खाने में, आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा या बच्चों को बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि हमने घर के रखे हुए ऐसे leftover आटे से बनाया है या हमने गेहूं के आटे से बनाया है ये स्नैक। और यहाँ पे अब हम इसकी थोड़ा सा मसाले की प्रिपेयरिंग करेंगे। तो यहाँ मैं ले लेती हूँ थोड़ा सा गार्लिक और एक ग्रीन चिली या रेड चिली, जो भी आपको पसंद आए। और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं हरी मिर्च डालना। और अब हम इसको बारीक बारीक चॉप कर लेंगे लहसुन और हरी मिर्च को। और अब एक कढ़ाई में थोड़ा सा डालेंगे ऑयल और इसमें सबसे पहले हम फ्राई करेंगे गार्लिक। एक साइड हमारे वो रोल्स बॉईल हो रहे हैं तो इसमें साइड बाय साइड हम इसका अलग से प्रिपरेशन कर रहे हैं। और यहाँ मैंने लंबी लंबी चॉप करके प्याज इसमें डाली है और थोड़ी सी शिमला मिर्च। सब्जियों को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, जैसे हम नूडल्स में बहुत क्रंची सी सब्जियां रखते हैं उसी तरीके से रखेंगे। और यहाँ मैंने दो टमाटर की प्यूरी इसमें डाली है, मतलब नॉर्मल पेस्ट करके टमाटर को ग्राइंड करके डाल दीजिए इसमें। बहुत इजी और क्विक बनने वाली recipe है। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक इतने टमाटर और यहाँ पे अच्छे से पक रहे हैं। ये भी देखिए हमारे अच्छे से फ्लोट हो रहे हैं, ये इसकी पहचान है, ये ऊपर फ्लोट होने लग गए हैं पानी पे। और अब हम इनको निकाल लेंगे और इनको ठंडा करने के लिए रख देंगे। अभी ठंडे हो गए हैं तो अब हम इनकी कटिंग कर लेंगे। हल्का सा ठंडा हो जाए तभी इनकी कटिंग कीजिएगा। और मैं इनको थोड़ा सा इस तरह से शेप में कट कर रही हूँ। आपको जो मन आए आप उस तरीके से इसकी शेप कट कर सकते हैं। बहुत छोटे छोटे पीसेस कर सकते हैं, बहुत बड़े बड़े। ये पास्ता जैसे ऐसे शेप्स होती है, मैं इसी तरीके से इसकी ओवल शेप में इसकी कटिंग कर रही हूँ। और देखिए बिल्कुल कितने परफेक्ट शेप आई है इनकी। और यहाँ हमारा मसाला भी रेडी हो गया। यहाँ मैं थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगी केचप और थोड़ा सा ओरिगेनो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। और ये हैं थोड़े से बॉइल्ड कॉर्न्स। सब चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और अब जो हमने ये पास्ता आटे का बनाया हुआ पास्ता बनाया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे और सब चीज़ों को कर लेंगे बहुत अच्छे से मिक्स। और अगर आपको ये थोड़ा ड्राई लग रहा है तो जो हमने अभी पानी इसमें जिसमें हमने पास्ता बॉईल किया है थोड़ा सा हम इसमें ये वो पास्ता वाला वाटर इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसको एक से दो सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे और हमारा पास्ता एकदम रेडी है। और आइए करते हैं गर्मा गर्म सर्व। कोई कहेगा ये हमने leftover आटे से, gehu ke aate से बनाया है, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप बच्चों को बिल्कुल बेफिक्र ये टिफ़िन में भी दे सकते हैं, इवनिंग स्नैक में भी दे सकते हैं और आप अपने खुद के भी लंच बॉक्स में इसको ऑफिस पैक करके ले जा सकते हैं। ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा ऑरिगेनो एंड चिली फ्लेक्स और ऊपर से थोड़ा और बच्चों को टेस्टी इसको देने के लिए हम इस पर ऐड कर देंगे चीज़। चीज़ ऑप्शनल है, अगर आप नहीं ऐड करना चाहते हैं तो इसको स्किप कर दीजिएगा। अभी कुछ दिन पहले मैंने आटे से बने हुए बहुत ही टेस्टी पिज़्ज़ा बॉम्ब्स की रेसिपी शेयर की थी। एकदम हेल्दी और बहुत ही टेस्टी स्नैक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आपकी स्क्रीन पे भी शो हो रहा होगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ आपको ऐसे ही टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।